आज हम लोग देखेंगे कि इस तरीके से एनबीसी न्यूज़ Website Kaise bana सकते हैं, जिसके अंदर में हम इंटरनेशनल न्यूज़ को कवर करेंगे। जैसे इलेक्शन रिजल्ट हो गया, उसके बाद देखोगे तो हेल्थ न्यूज़ हो गया, लेटेस्ट न्यूज़ हो गया, लाइफ स्टाइल, रसिया और यूक्रेन के बीच में बार चल रहा है, उस टाइप का न्यूज़ को कवर करेंगे। ये न्यूज़ वेबसाइट ना बिल्कुल देखोगे तो प्रीमियम लुक लगेगा। अगर मैं आपको दिखाऊँ, जैसे N D T V dot com देखोगे ना, स्पोर्ट्स है अलग कैटेगरी है, टेक का अलग कैटेगरी है, लाइफ स्टाइल का अलग कैटेगरी है। यहाँ देखोगे तो अलग अलग कैटेगरी, जैसे साइंस का है, एजुकेशन का है, तो अलग अलग कैटेगरी बनाया हुआ है। इसी तरीके से ना देखो ये फूड का है, मैंने भी बनाया है ना, जिसमें अलग अलग कैटेगरी मिल जाएगा। जैसे देखो लाइफ स्टाइल का अलग हो चुका है, उसके बाद देखो लेटेस्ट पोस्ट यहाँ दिखेगा, टेक एंड गैजेट का पोस्ट यहाँ दिखेगा, उसके बाद यहाँ परफॉर्मेंस एंड ट्रेनिंग का पोस्ट दिखेगा, रेसिपी का पोस्ट यहाँ दिखेगा, नीचे आओगे तो हेल्थ का पोस्ट दिखेगा, डब्ल्यू आर सी रेसिंग का पोस्ट दिखेगा, उसके बाद नीचे आओगे तो लेटेस्ट आर्टिकल दिखेगा, पॉपुलर आर्टिकल दिखेगा, उसके बाद नीचे आओगे तो फुटर पेज दिखेगा। और इस वेबसाइट में सबसे अच्छी बात यह है कि मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट डोमेन लिया है, free of cost hosting use किया है और फ्री ऑफ कॉस्ट मुझे एस एस एल सर्टिफिकेट भी मिला है। और इसमें ना इंटरनेशनल न्यूज़ वेबसाइट इसीलिए है क्योंकि कोई भी लोग इस पर आते हैं और अलग-अलग कंट्री से ओपन करता है। जैसे कोई आकर आकर अपने कंट्री से ओपन करता है तो उनका ना अलग-अलग लैंग्वेज में ऑटोमेटिक कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे अगर आप देखोगे मराठी लैंग्वेज है, उसी तरीके से ना बहुत सारी लैंग्वेज मिल जाएगी, सभी लैंग्वेज में अलग-अलग लैंग्वेज है, जैसे स्लोवाकिया हो गया, बहुत सारी कंट्री का जो भी लैंग्वेज है ना, टोटल कंट्री का अलग-अलग लैंग्वेज है, लैटिन लैंग्वेज हो गया, तो कोई भी आकर ना ऑटोमेटिक वेबसाइट को ओपन करेगा तो वो लैंग्वेज कन्वर्ट हो जाएगा। ये देखो लैटिन में ऑटोमेटिक कन्वर्ट हो चुका है, पूरी आर्टिकल कन्वर्ट हो चुका है। तो इस तरीके का सबसे पहले हमें ना इंटरनेशनल ट्रैफिक मिलेंगी और इंटरनेशनल ट्रैफिक मिलने के बाद इससे अर्निंग भी कर सकते हैं। उसके बाद ना अगर हम हिंदी करेंगे तो ऑटोमेटिक सभी चीज़ें हिंदी में हो जाएगा। तो इस तरीके से ना पूरे न्यूज़ वेबसाइट हमने बनाया है। सेम इसी तरीके का जो भी वेबसाइट आप देखते हो ना इंटरनेट पर, वो भी देखोगे तो अलग-अलग टाइप के इसीलिए होती है। जैसे इस पर क्लिक करेगा तो ऑटोमेटिक वो चेंज कर सकता है, कौन सी चैनल पर देखना है, कौन सी लैंग्वेज में देखना है। तो इस तरीके का वेबसाइट कैसे बनाते हैं, इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखोगे तभी समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से एनबीसी न्यूज़ वेबसाइट बनाते हैं, इंटरनेशनल न्यूज़ वेबसाइट बना सकते हैं। उसके बाद अगर किसी भी लोग को मेरे से वेबसाइट बनवानी है इस टाइप की, तो आप मुझे व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, क्योंकि काफ़ी लोग मुझे कमेंट करते हैं कि मुझे वेबसाइट बनवानी है, तो मुझे व्हाट्सएप पर डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर मैसेज करके बताना इस टाइप की वेबसाइट अगर बनवाना है तो मैं आपको बनाकर रेडी करके दूंगा। तो चलो देख लेते हैं कि कैसे बनाते हैं। इसमें हम एडसेंस वगैरह कैसे डाल सकते हैं, पोस्ट कैसे लिख सकते हैं, इस टाइप के लोगो वगैरह कैसे लगा सकते हैं, डिज़ाइन कैसे बना सकते हैं, पूरा डिटेल में बताऊंगा। इस पर गूगल एडसेंस का भी अप्रूवल होगा। तो वीडियो को कंप्लीट देखोगे तभी समझ में आएगा किस तरीके का वेबसाइट बन के रेडी होती है। बाकी सारे न्यूज़ वेबसाइट आपने देखा होगा, लेकिन अलग अलग टाइप की न्यूज़ वेबसाइट होती है, उसमें देखोगे तो अच्छे तरीके से ठीक से डिज़ाइन भी नहीं होता, इसी तरीके से एडसेंस भी रिजेक्टेड करता है। लेकिन इस न्यूज़ वेबसाइट में अच्छे अच्छे तरीके का ऊपर सोशल मीडिया पेज वगैरह दिख जाएगा या डेट वगैरह सब चीज़ दिख जाएगा, जो कि नॉर्मल न्यूज़ वेबसाइट में भी देखोगे ना तो ऊपर में हर चीज़ होती है। कैटेगरी के सेक्शन में देखोगे, नीचे इलेक्शन रिजल्ट वगैरह देखोगे। तो इस टाइप के वेबसाइट कैसे बनाते हैं पूरा वीडियो को कंप्लीट देखोगे तभी समझ में आएगा। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गूगल पर आना है और टाइप करना है इन्फिनिटी फ्री। इन्फिनिटी फ्री ना, जिसके अंदर में फ्री वेब होस्टिंग मिल जाता है, free domain मिल जाता है, फ्री एसएसएल सर्टिफिकेट मिल जाता है, इसीलिए इन्फिनिटी फ्री का यूज़ करेंगे। इसके अंदर में और भी कुछ फीचर्स है, जैसे वर्डप्रेस इंस्टॉल कर सकते हैं, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा।
तो इस पर क्लिक करनी है। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको मैं फीचर्स के बारे में बता देता हूँ। तो नीचे आना है, नीचे देखोगे वो फाइव जी बी का आप डिस्क स्पेस मिल जाता है, P H P eight point two का सपोर्ट मिल जाता है, फ्री सब डोमेन मिल जाती है, चार सौ माई डेटाबेस कनेक्ट कर सकते हैं, फ्री एस एस सर्टिफिकेट मिल जाता है, अनलिमिटेड बैंडविड्थ मिल जाती है, माई एसक्यूएल एट पॉइंट जीरो मिल जाता है और अपनी डोमेन को भी कनेक्ट कर सकते हो, फ्री डी एन एस सर्विस मिल जाता है और full H T T P access भी मिल जाती है। अब हमें सबसे पहले करना क्या होगा, इसमें रजिस्टर्ड करना होगा। मैंने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो ऑलरेडी अकाउंट यहाँ लॉगिन हो गया है। अब हमने ना यहाँ पर इस तरीके से होम पेज पे आना है। अब सबसे पहले आपके केस में कुछ किसी भी तरीके का अकाउंट नहीं दिखेगा। मैंने दो तरीके का अकाउंट पहले बना रखा है, ये तीन यहाँ पर देता है फ्री, तो मैंने यहाँ पर दो बना रखा है, एक मैंने डिलीट कर रखा है, यानी कि एक ही है। तो हमें नया अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो नया अकाउंट बनाने के लिए ना हमें यहाँ पर क्रिएट नए अकाउंट का ऑप्शन पर क्लिक करना है और हमें एक नया अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। तो इसको हम क्लोज कर लेते हैं। क्रिएट अकाउंट का ऑप्शन पर क्लिक करना है। हमें यहाँ पर चार तरीके का प्लान लेना है, जो भी आपको फाइव जी बी का डिस्क स्पेस मिल जाता है, अनलिमिटेड बैंडविड्थ मिल जाती है और अनलिमिटेड यहाँ होस्टिंग मिल जाता है। तो क्रिएट नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करनी है। उसके बाद हमसे बोला जाएगा कि अपना जो डोमेन नेम है वो चूज करें। इसके साथ ना आपको एक्सटेंशन भी मिल जाता है, इसका कैसे काम है वो भी मैं बताऊंगा। तो डोमेन नेम आपको चूज करना है। तो मैं बनाने वाला हूँ न्यूज़ वेबसाइट, वो भी इंटरनेशनल न्यूज़ वेबसाइट। तो मैं डोमेन नेम डाल देता हूँ वर्ल्ड न्यूज़ नेशन। उसके बाद एक्सटेंशन में क्या सिलेक्टेड करना है, कोई भी चीज़ सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे देखोगे तो forty two web dot I O मिल जाता है, फ्री डॉट इन पे मिल जाता है, तो इन्फिनी डॉट यू के देख लेते हैं। उसके बाद चेक अवेलेबिलिटी पर क्लिक करते हैं तो ये डोमेन नेम अवेलेबल है। अब हमें ना यूज़र नेम वगैरह ऑटोमेटिक आ जाएगा, सिर्फ हमें ना यहाँ पर ईमेल का कंसेंट दे देना है, तो आई अप्रूव कर देना है और क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करनी है। डेट शीट। उसके बाद ना विद इन एक से दो मिनट के अंदर में आपके अकाउंट रेडी हो जाएगा। थोड़ा सा टाइम लगेगा, मैं इसको सेव कर देता हूँ, तो थोड़ा सा हम वेट करते हैं। ऑल राइट गाइस, तो हमारा यहाँ पर डोमेन नेम अवेलेबल हो चुका है और एक अकाउंट भी क्रिएट हो चुका है। इस तरीके का देखोगे world news nation dot infy dot U K, तो ये हमारा डोमेन नेम है जो फ्री ऑफ कॉस्ट मिला और फ्री ऑफ कॉस्ट हमें होस्टिंग भी मिल चुका है। अब हमें सबसे पहले करना क्या होगा, फिर से आपको होम पेज पर क्लिक करना होगा। देन यहाँ पर आपको डोमेन नेम शो हो जाएगा, ये रहा हमारा डोमेन नेम, इस पर क्लिक करना होगा। हमें कंट्रोल पैनल के सेक्शन पर क्लिक करना होगा। तो अभी ना इसमें हमें free domain मिल चुका है, फ्री होस्टिंग मिल चुका है, लेकिन अभी हमें एस एस एल सर्टिफिकेट नहीं मिला है। वो आगे हम देखेंगे कैसे उसको एक्टिवेट करना है। तो सबसे पहले जब खोलोगे ना कंट्रोल पैनल को, तो इस तरीके से आपसे कंसेंट मांगेगा, तो आई अप्रूव कर देना है। डैशबोर्ड लॉगिन हो जाएगा और इस तरीके से पूरा डैशबोर्ड लॉगिन हो जाएगा। अब हमें नीचे आना है, अब हमें वर्डप्रेस को इंस्टॉल करना है। ऐप इंस्टॉलर मिल जाएगा, इस पर क्लिक करनी है। यहाँ पर देखो वर्डप्रेस इंस्टॉल करने के लिए पहले नंबर पर मिल जाएगा, इंस्टॉल नाउ ऑप्शन पर क्लिक करना है। देन हमें सबसे पहले यहाँ पर वर्डप्रेस का वर्जन मिल जाएगा, जो लेटेस्ट वर्जन होगा वो ऑटोमेटिक सिलेक्टेड हो जाएगा। उसके बाद ना हमें blog का नाम डालना पड़ेगा, तो blog का नाम वही चीज़ डालना है जो आपका blog का डोमेन नेम है, तो यही रहने देते हैं। उसके बाद ना blog का डिस्क्रिप्शन डालना पड़ेगा, तो ये भी मैं डाल देता हूँ वर्ल्ड न्यूज नेशन। उसके बाद ना एक यूज़र नेम क्रिएट करना पड़ेगा, तो यूज़र नेम में ना कुछ भी डाल सकते हो, जैसे admin at the rate one two three four या फिर कुछ भी आपको जो भी यूज़र नेम लगे वो डाल सकते हो। तो हमें ना यूज़र नेम डालना है, तो सिर्फ मैं डाल देता हूँ एडमिन, ठीक है।
तो उसके बाद ना पासवर्ड है, तो पासवर्ड ऑटोमेटिक जनरेट हो चुका है, तो पासवर्ड हम यही रहने देते हैं, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड भी है और ईमेल आईडी ये रहा। अब हमें कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट नीचे आना है और नीचे आकर इंस्टॉल नाउ ऑप्शन पर क्लिक करनी है। इंस्टॉलेशन प्रोसेस शुरू हो जाएगा। इस प्रोसेस को कंप्लीट होने में तीन से चार मिनट लग सकता है, कई बार इसको ज़्यादा भी टाइम लगता है, तो वेट करना जब तक हंड्रेड परसेंट ना हो जाए, तो इसको हम वेट करते हैं। ऑलराइट गाइस, तो हमारा इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है और कॉन्ग्रेचुलेशन का मैसेज आ चुका है। डब्ल्यू पी एडमिन आईडी मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे, से वर्डप्रेस में लॉगिन हो सकते हैं। तो गाइस लॉगिन करने के लिए कंट्रोल पैनल दिखाया था, यहाँ पर आना है, ऐप इंस्टॉलर पर क्लिक करनी है। तो इस तरीके से ना आपको पेज खुल जाएगा इंस्टॉलर का। तो यहाँ पर देखो थोड़ा सा टाइम लग रहा है क्योंकि फ्री होस्टिंग है तो कभी बार टाइम लगता है। तो इस तरीके से डैशबोर्ड खुल जाएगा, इंस्टॉलेशन के ऑप्शन पर क्लिक करनी है। देन हमें यहाँ पर देखोगे तो एक ऑप्शन मिल रहा होगा लॉगिन एज एडमिन, इस पर क्लिक करनी है, ऑटोमेटिक लॉगिन हो जाएगा आपको वर्डप्रेस में। ऑलराइट गाइस, तो हमारा वर्डप्रेस लॉगिन हो चुका है। यहाँ ये देख सकते हो newsnation dot info dot U K, लेकिन ना इसमें मैंने ब्राउजर चेंज कर दिया क्योंकि ना पहले मैं था क्रोम ब्राउजर में। क्रोम ब्राउजर में ना कुकीज़ की वजह से ज़्यादातर इंटरनेट पर यही होती है, कुकीज़ की वजह से या फिर थोड़ा सा सर्वर चेंज होती है तो ये जो सेम ब्राउजर है ना वहाँ पर ओपन नहीं होता है। लेकिन हमने यहाँ पर कर लिया तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है क्योंकि मुझे वीडियो भी रिकॉर्ड करना था तो ज़्यादा टाइम लगता है इस कुकीज़ को सही होने में। तो सबसे पहले करना क्या होगा, इस तरीके से डैशबोर्ड खुल जाएगा। तो अपडेट के लिए पूछ रहा है तो मैं पहले अपडेट ही कर लेता हूँ, तो इसको मैं अपडेट कर देता हूँ सिक्स पॉइंट सेवन पॉइंट वन वर्जन। तो अभी अपडेट इन प्रोग्रेस है तो थोड़ा सा वेट करते हैं। तो हमारा six point seven point one version भी आ चुका है जो वर्डप्रेस का नया लेटेस्ट वर्जन है, तो इसको कर लेना है। मे बी जब भी आप वीडियोज रिकॉर्ड कर रहे हो, कभी और वीडियोज़ को देख रहे होंगे तो मे बी आपका वर्जन अलग हो सकता है, इसके लिए आपको अलग से टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो अब मैं दिखाता हूँ कि हमारी साइट दिख कैसे रही है। तो मैं विजिट साइट पर क्लिक करता हूँ, न्यू टैब में ओपन करता हूँ और सबसे पहले दिख रहा होगा नोट सिक्योर, क्योंकि हमने एस एस एल सर्टिफिकेट को एक्टिवेट नहीं किया है। और ये काम ना मैं लास्ट में करता हूँ क्योंकि होता क्या है ना कि फर्स्ट में करोगे तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, बहुत ज़्यादा यहाँ पर इशू आती है, तो आराम से हम करते हैं। तो सबसे पहला काम क्या है, सबसे पहला है ना आपको डैशबोर्ड में आना है, होम पर क्लिक करना है, कुछ कुछ कैटेगरी ऐड करना है। तो मैंने न्यूज़ वेबसाइट बनाने के लिए ना अलग अलग कैटेगरी डाल रखा है, जैसे मैंने इलेक्शन का अलग कर रखा है, वार का जैसे रसिया यूक्रेन में वार हो रहा है, इसराइल और गाजा में वार हो रहा है, तो इस तरीके का वार का हमने एक अलग सेक्शन डाला है। उसके बाद यहाँ लाइफ स्टाइल, हेल्थ और लेटेस्ट न्यूज़ में डाला है। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर चार पांच कैटेगरी बना लिया है कि जो भी इंटरनेशनल न्यूज़ होगा वो इसी में आ जाएगा, कवर हो जाएगा। तो इसमें ना हम एक एक कैटेगरी को ऐड करेंगे। तो सबसे पहले कॉपी करते हैं और यहाँ पर आना है पोस्ट सेक्शन में, कैटेगरी सेक्शन पर क्लिक करनी है और पहले से अनकैटेगराइज एक मिल जाएगा, इसको ऐसे ही रहने देना है, नेम में डालना है और हमें ऐड टू कैटेगरी कर देना है। ठीक उसी तरीके से वॉर का है, इसको भी मैं यहाँ पर कॉपी करता हूँ कैटेगरी को और यहाँ पेस्ट करता हूँ, ऐड टू कैटेगरी कर देता हूँ। उसके बाद हम लाइफ स्टाइल को भी कॉपी करते हैं और ऐड टू कैटेगरी करते हैं, नेम में मैं डालकर इसको पेस्ट करते में जाना है और हेल्थ को कॉपी करनी है, यहाँ पर नेम में जाना है और मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद ऐड टू कैटेगरी कर देता हूँ। अब हमें लास्ट बच चुका है लेटेस्ट न्यूज़, तो इसको हम कॉपी करते हैं और यहाँ पर हम पेस्ट करते हैं।
और ऐड न्यू कैटेगरी पर क्लिक करते हैं। तो इस तरीके से ना हमारा पांच कैटेगरी बन चुका है। आप चाहो तो इसमें और भी कैटेगरी ऐड कर सकते हो, लेकिन हमारा ये मेन इंपॉर्टेंट कैटेगरी है जिसके अंदर में जितने भी वर्ल्ड हो गया, जितने भी न्यूज़ हो गया, सभी कवर हो जाएंगे। तो इस तरीके से मैंने बना दिया। अब हमें करना क्या होगा, सबसे पहले हम पोस्ट में जाते हैं और पोस्ट में ना एक डेमो पोस्ट इसको डिलीट कर देना है। तो मूव टू ट्रैश कर देना है, अप्लाई कर देना है। उसके बाद हमें इसको ना ट्रैश से भी डिलीट कर देना है। तो ट्रैश में जाना है और यहाँ डिलीट परमानेंटली कर देना है, डेट शीट, ठीक है। तो ये सब बेसिक चीज़ें जो आपको कर लेना है। उसके बाद ना सबसे पहले हमें दस पोस्ट डालना है। तो पोस्ट कैसे डालते हैं मैं दिखा देता हूँ। ऐड न्यू पोस्ट के ऑप्शन पर क्लिक करनी है। देन हमें सबसे पहले टाइटल डालना है। अब पोस्ट ना खुद से आपको लिखने आता है तो सही है, नहीं लिखने आता है तो यार आप सीख सकते हो। तो मैंने ऑलरेडी एक पोस्ट लिख रखा है तो मैं आपको दिखा देता हूँ एक ही कैसे डालना है। सबसे पहले ना ये रहा हमारा टाइटल, इसको हम कट करते हैं और ये हेडिंग को डिलीट कर देते हैं, ठीक है। और ये जो टाइटल है ना यहाँ पर हम पेस्ट करते हैं डेट शीट। उसके बाद ना हमें एक फीचर इमेज लगाना पड़ेगा। तो सेट फीचर इमेज पर क्लिक करेंगे, मीडिया लाइब्रेरी में जाएंगे और अभी जो हमने पोस्ट डाला था ना उसका फीचर इमेज आ जाएगा। उसके बाद हम सेट इमेज पर क्लिक करेंगे, डेट शीट। तो बेसिक चीज़ें हैं यहाँ पर, यूट्यूब वीडियोज़ वगैरह हर चीज़ इंक्लूडेड हो चुका है। इसको ना हम सिंपल क्या में डालेंगे, आप कैटेगरी लगाएंगे कि कौन सी कैटेगरी में रहना है, तो कैटेगरी पर क्लिक करेंगे और जो भी कैटेगरी आएगा ना, जैसे इलेक्शन हो गया, हेल्थ हो गया, कोई भी कैटेगरी में डाल सकते हो। मैं इसको डालने वाला हूँ लेटेस्ट न्यूज़ के कैटेगरी में। उसके बाद हम इसको पब्लिक कर देंगे, डेट शीट। अब हमें ना पोस्ट कैसा दिखेगा इसके लिए आपको इस पर क्लिक करनी है और पोस्ट देख सकते हो। सबसे पहले मैं व्यू कर लेता हूँ कि हमारा पोस्ट कैसा दिखेगा। तो ये रहा हमारा पोस्ट, इस तरीके से दिख रहा है। तो अभी तो ना इसमें कोई भी एक थीम है ना तो डिज़ाइन है, सिर्फ यहाँ पर नॉर्मल एक मैंने पोस्ट डाला है। तो हमें करना क्या होगा, दस से ज़्यादा पोस्ट हमें डालना पड़ेगा। तो हमने एक पोस्ट तो डाल दिया है, तो हम नौ पोस्ट और डालते हैं। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि कैसे क्या करना है। तो चलिए मैं आपको डालकर दिखाता हूँ। ऑलराइट गाइस, तो हमने लगभग नौ पोस्ट डाल दिया है। ये पोस्ट हमने कहीं से कॉपी पेस्ट किया है, यहाँ पर ऑलरेडी मैंने लिख कर पहले रख रखा था, इसीलिए मैं इसको डायरेक्ट कॉपी पेस्ट कर दिया, डेट शीट। अब हमें ना वेबसाइट अभी कैसे दिख रही है, तो अभी कुछ नहीं दिखेगा, सिंपल दिखेगा। अब हमें सबसे पहले करना क्या होगा, सबसे पहले ना हमें इसको थीम डालना पड़ेगा, तभी हमारी वेबसाइट कुछ अच्छा दिखेगी। तो कौन सा थीम यूज़ करने वाला है मैं आपको बताता हूँ। ऐड न्यू थीम के ऑप्शन पर क्लिक करनी है। तो गाइस मैं यूज़ करने वाला हूँ न्यूज़पेपर का थीम। अब न्यूज़पेपर का थीम में ना दो तरीके का थीम आता है, एक प्रीमियम आता है, एक फ्री आता है। तो मैं दिखा देता हूँ कि कौन सा यूज़ करने वाला हूँ। तो मैं यूज़ करने वाला हूँ न्यूज़पेपर का ट्वेल्व वाला थीम है, जो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुक है और ये प्रीमियम वर्जन यूज़ करने वाला हूँ। मैं फ्री वर्जन भी दिखाऊंगा कि फ्री वर्जन किस तरीके का होता है। तो सबसे पहले प्रीमियम वर्जन देखो, ऊपर में लोगो होगा, इसमें ऐड वगैरह रहेंगे, इस तरीके से सेक्शन रहेगा। नीचे जितने भी कैटेगरी बनाओगे ना, छोटे छोटे कैटेगरी बन जाएंगे और यहाँ पर आपके जितने सोशल मीडिया का हैंडल वो दिख जाएगा, यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट दिख जाएगा। उसके बाद जो भी यहाँ पर दिखाओगे ना, जो भी जैसे लाइफ स्टाइल की न्यूज़ है तो वो अलग से दिखेंगे। उसके बाद इस तरीके से छोटे छोटे कॉलम दिख जाएंगे और सबसे नीचे आओगे ना तो इस तरीके से दिख जाएगा और नीचे एक लेटेस्ट आर्टिकल के सेक्शन दिख जाएगा, मोस्ट पॉपुलर दिख जाएगा। और सबसे नीचे आओगे तो ये रहा आपका फोटो सेक्शन, जिसके अंदर में जितने भी पोस्ट हैं, पॉपुलर पोस्ट हैं, जितने भी कैटेगरी हैं वो दिख जाएंगे। और सबसे नीचे में आपका अबाउट दिख जाएगा और नीचे सोशल मीडिया दिख जाएगा, बाकी यहाँ पर फोटो मेनू दिख जाएंगे।
तो यार इस तरीके का हम यूज करने वाले हैं। अब इसका फ्री वर्जन भी आता है और पेड वर्जन भी आता है, तो आपके ऊपर में है कि आप कौन सा यूज कर सकते हैं। तो अगर फ्री वर्जन चाहिए तो इसमें से कोई भी थीम इंस्टॉल कर सकते हो, फ्री वर्जन मिल जाएगा। तो मैं यूज़ करने वाला हूँ पेड वर्जन। और अगर पेड वर्जन की बात करें ना, तो अगर आप परचेज करने जाएंगे तो मैं दिखा देता हूँ कि पेड वर्जन कितना पड़ेगा। इस पेड वर्जन का ना प्राइस है थर्टी नाइन डॉलर लगभग। यहाँ पर अगर मान के चलो तो यार तीन से चार हज़ार रुपीज़। यार मैं यही बोलूँगा, यदि आपको पेड वर्जन यूज़ करना है तो मैं आपको वन ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में आपको पेड वर्जन दे दूंगा। वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा तो यूज़ कर सकते हो। अभी साइबर सेल चल रहा है, इसलिए मैंने लेकर परचेज करके रख रखा था, उसके बाद मैं इसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहा हूँ। वन ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में मिल जाएगा। तो मैं ऐड न्यू थीम पर जाता हूँ और आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से परचेज कर सकते हैं। नहीं तो फ्री डाउनलोड कैसे करना मैंने अभी आपको बता दिया। तो मैंने ये रखा, मैंने रख रखा और बिल्कुल अपडेटेड है। ये देखो सत्ताईस नौ दो हज़ार चौबीस को अपडेटेड रखा था। तो ये रहा। इसके अंदर में ना देखो लाइसेंसिंग मिल जाएगा, डॉक्यूमेंटेशन मिल जाएगा, सब चीज़ मिल जाएगा जब भी आप इसको परचेज करोगे। तो ओपन पर क्लिक करना है और उसके बाद इंस्टॉल now ऑप्शन पर क्लिक करनी है। ऑलराइट गाइस, तो इंस्टॉलेशन सक्सेसफुल हो चुका है, कोई दिक्कत नहीं हुई है। अब हमें एक्टिवेट now ऑप्शन पर क्लिक करनी है। देन हमें इस तरीके का पेज खुल जाएगा। अब कुछ कुछ ना प्लगइन्स है जो आपको एक्टिवेट करना होता है इस वेबसाइट को चलाने के लिए। तो एक्टिवेट के प्लगइन पर क्लिक करेंगे, ऑटोमेटिक एक्टिवेटेड हो जाएगा। प्लगइन भी सक्सेसफुल एक्टिवेटेड हो चुका है, प्लगइन सक्सेसफुल एक्टिवेटेड हो चुका है। अब दूसरा काम है ना, हमें प्री बिल्ड वेबसाइट मिल जाती है। तो सबसे पहले प्री बिल्ड वेबसाइट पर क्लिक करेंगे और हमें चूज करना होता है कौन सी वेबसाइट चाहिए। तो इसमें से ना कोई भी चूज कर सकते हो, सभी आपको न्यूज़पेपर थीम में फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाता है, प्री बिल्ड मिल जाती है। तो जो भी आपको अच्छा लगे वो चूज कर सकते हो। तो मैं न्यूज़ वेबसाइट बनाने वाला हूँ, तो ये वाला काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। तो इंस्टॉल now ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ डेमो के लिए पूछा जा रहा है, तो यस मैं कर दूंगा। डेमो वगैरह सब चीज़ इंपोर्ट हो जाएगा। तो इंस्टॉलिंग होना शुरू हो चुका है, तो थोड़ा सा हम टाइम देते हैं, वेट करते हैं। इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। अब हम देखते हैं कि हमारी वेबसाइट दिख कैसे रही है। तो विजिट वेबसाइट करते हैं और यहाँ पर देखोगे रजिस्टर्ड दिख जाएगा, क्योंकि प्रीमियम आपको लाइसेंस की के साथ आपको मिला हुआ है। तो लाइसेंस की एक्स्ट्रा से डालने की जरूरत नहीं है। ये देखो इस तरीके का आपके दिख जाएंगे। सबसे पहले डेट एंड टाइम दिख जाएगा और आपका एडमिन आईडी दिख जाएगा, लॉगआउट का सेक्शन दिख जाएगा। ये सब तो यार मतलब जब भी ये ओपन कर रहा है तब दिख रहा है। उसके बाद नीचे देखो यहाँ लोगो दिख जाएंगे और जो भी आपको ना बताया गया था, जो भी दिखाया गया था ना ओरिजिनल में, सेम वही दिख रहा है, क्योंकि ना बिल्कुल प्रीमियम है। और अगर फ्री वर्जन में इंस्टॉल करोगे तो इस तरीके का नहीं दिखेगा। कई बार यहाँ पर जैसे ये सब सेक्शन नहीं दिखेगा, थोड़ा बहुत सेक्शन दिखेगा, तो उसमें ये सब ऑप्शन नहीं होता है। उसमें ना हमें यहाँ पर ये सब सभी चीज़ों को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। प्रीमियम वर्जन में सभी चीज़ों को हटा सकते हैं, अपना खुद का ईमेल आईडी वगैरह डाल सकते हैं, फुटर क्रेडिट वगैरह हर चीज़ को चेंज कर सकते हैं। तो ये फैसिलिटी मिल जाता है प्रीमियम वर्जन में। इसीलिए मैंने आपको वन ट्वेंटी नाइन रुपीज़ बहुत कम प्राइस में आपको दे रहा हूँ। तो वो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर परचेज कर लेना है। तो अब हमें फिर से डैशबोर्ड में आना है और पोस्ट सेक्शन पर जाना है, ऑल पोस्ट सेक्शन पर देखना है जो जो पोस्टेड है। लेकिन इसमें क्या होगा ना कि आपको बहुत सारी फालतू का पोस्ट आ जाएगा, क्योंकि डोमो आपने इंपोर्ट किया है, इसीलिए बहुत सारी फालतू का पोस्ट आ जाएगा। मैं आपको दिखा रहा हूँ, जैसे इस टाइप की पोस्ट ना हमने कभी किया ही नहीं था, तो इसको मैं ओपन करूँगा ना तो इस तरीके से दिख जाएंगे। इसमें ना जो भी चीज़ें हैं जो ऑटोमेटिक आ जाएगा, तो इसको हम चेंज कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। हमें यहाँ पर कॉपीराइट वगैरह कोई इशू नहीं आएगा, तो हम चेंज बाद में कर लेंगे। सबसे पहले इसको हम डिज़ाइन देते हैं, सबसे पहले लोगो चेंज करते हैं, ये सब बैनर को हटाते हैं, तो अच्छे तरीके से डिज़ाइन करते हैं। एक बार ना इसको एक एक नोटो मोड में आपको दिखा देता हूँ कि कैसा दिख रहा है। तो मैं इसको ओपन करता हूँ और यहाँ पर ना दिखेगा, देखो यहाँ पर कंटिन्यू टू साइट करता हूँ क्योंकि मैंने इसमें एस एस सर्टिफिकेट नहीं डाल रखा, इसीलिए ब्लॉकेट दिखा रहा है और ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा। ये देखो पहले ना आपको कुछ और दिख रहा होगा, अब कुछ और दिख रहा है, क्योंकि ना इसमें हम काफ़ी चीज़ें चेंज हो चुकी है। इसमें ना हमें एडमिनिस्ट्रेटर से लॉगिन था, हमारा एडमिन पैनल लॉगिन था, तो इस तरीके से दिख रहा है, लेकिन इसमें हमें कोई भी लॉगिन नहीं है तो बिल्कुल फ्रेश दिख रहा है। लाइनिंग के लिए दिख रहा है तो इसको हम हटा देंगे, इसको हम कस्टमाइज करेंगे तो सबको रिमूव कर देंगे। ये देखो बिल्कुल परफेक्ट दिख रहा है, बिल्कुल प्रीमियम दिख रहा है। तो इसको हम डिज़ाइन करना शुरू करते हैं। तो चलो कैसे करते हैं मैं आपको दिखा देता हूँ। तो अब हम लोग ये देखते हैं कि Newspaper 12 थीम को कैसे हमें डिज़ाइन करना होता है, क्योंकि ना ये बहुत अलग तरीका होता है, बाकी थीम के तरीके से डिज़ाइन नहीं होता है कि एलिमेंटर डालो और डिज़ाइन हो जाएगा। खुद का डिज़ाइनिंग का पार्ट होता है और अच्छे तरीके से अगर यहाँ से पार्ट नहीं देखोगे तो मे भी आपको डिज़ाइन अच्छे से नहीं कर पाओगे। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आना है, पोस्ट सेक्शन पर जाना है और नीचे देखोगे पेजेस सेक्शन पर क्लिक करना है। और ऑलरेडी ना बाय डिफॉल्ट अगर आपने इंस्टॉल किया होगा तो फ्रंट पेज आपको दिख जाएंगे। इसमें ना एडिट भी टैग डिप कंपोजर के ऑप्शन पर क्लिक करनी है। यहीं से हम कस्टमाइजेशन अच्छे से कर सकते हैं, एक एक चीज़ को डिज़ाइन कर सकते हैं, लोगो वगैरह ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले इस तरीके से आपको दिख जाएगा। अगर मैं यहाँ पर लोगो को चेंज करना चाहता हूँ तो इस पर आपको क्लिक करनी है ना, नीचे में लोगो इमेज दिख जाएगा, यहाँ पर रिमूव का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है, रिमूव करना है। रेटिना लोगो को भी रिमूव करना है। उसके बाद ना अपलोड करने के लिए एक ऑप्शन दिखेगा छोटा सा, मैं जहाँ पर मैं एरो ले जा रहा हूँ, इस पर क्लिक करनी है। उसके बाद ना आपको अपलोड कर देनी है। तो ये रहा हमारा लोगो और इसको मैं अपलोड कर देता हूँ, डेट शीट। तो हमारा ये लोगो है, इसको मैं इंसर्ट कर देता हूँ और इस लोगो को हमें ना रेटिना लोगो में भी डालना पड़ेगा, रेटिना लोगो में भी हमें लगाना पड़ेगा, तो इसको अपलोड कर देता हूँ और इसी को सेलेक्ट कर देता हूँ। अभी ना ये लोगो थोड़ा बड़ा दिख रहा है, इसको हम छोटा भी करेंगे, इसको हम डिफ़ॉल्ट साइज में यहाँ पर सेट करेंगे। तो लोगो को साइज को सेट करने के लिए ना लोगो पर फिर से क्लिक करना है और यहाँ पर ना बीत को 200 कर देना है, 200 नहीं तो 150 करना है और इंटर प्रेस करना है, तो ऑटोमेटिक इसका बीत है ना बहुत छोटा हो जाएगा। अभी ना ये लोगो भी देखने में अच्छा नहीं लग रहा होगा, मैं दूसरा लोगो एक बार लगा कर चेक करता हूँ, तो रिमूव करूँगा, फिर से इस पर क्लिक करेंगे और फिर से हम यहाँ लोगो सिलेक्ट करेंगे। ऑलराइट, तो हमने एक मैक्सिकन मॉर्निंग पोस्ट का मेरे पास लोगो पड़ा हुआ था तो ये हमने डाला और 150 हमने जैसे ही इमेज का बीत किया तो इस तरीके से दिख जाएगा। तो हमें ना 200 करके देख लेते हैं तो थोड़ा सा और बड़ा हो जाएगा, तो ये ज़्यादा ही बड़ा हो जा रहा है तो मैं 150 ही रहने देता हूँ। तो इस तरीके से ना थोड़ा सा इसका डिज़ाइनिंग प्रोसेस कॉम्प्लेक्स है, लेकिन ज़्यादा हार्ड भी नहीं है, आप इसको कर सकते हो। तो अगर आपका लोगो सही रहेगा, बिल्कुल परफेक्ट बैठेगा, तो रेटिना लोगो में भी यही डाल देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, ऊपर सेव का ऑप्शन मिलेगा, सेव ऑल जरूर करना, तभी ये सेव हो पाएगा। तो अब हमें सेकंड काम क्या करना है ना, यहाँ पर देखोगे तो हीडर का ऐड का टेक्स्ट है, ये जो बॉक्स है ना इसको हमें रिमूव करना है, क्योंकि ऐड रहेगा तभी तो इसको काम करेगा ना, तभी अच्छा लगेगा, अभी ये कुछ अच्छा नहीं लगेगा। इस पर क्लिक करना है और यहाँ देखोगे डिलीट एलिमेंट पर क्लिक करना है, तो ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। श्योर कर देना यस, इसको हमें एम्प्टी रखना है। अब एम्प्टी को भी ना हम डिलीट कर सकते हैं, तो इस पर क्लिक करना है और इसको हम क्लियर कर देते हैं, तो डायरेक्ट ये क्लियर ही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी इसके अंदर में। तो एम्प्टी के अंदर में भी ना आप डिलीट कर सकते हो। उसके ऊपर में देखो, सबसे ऊपर में जो आपको दिख रहा होगा ना ब्लैक से आपको जो स्ट्रिप दिख रहा होगा, इसके ऊपर में देखोगे तो यहाँ एडमिन दिख रहा है, इसको भी मैं रिमूव करना चाहता हूँ, तो सिंपल इसको यहाँ पर रिमूव कर देना है, यस कर देना है, डेट सीट। उसके बाद बाय नाउ का ऑप्शन भी इसको हम रिमूव कर देते हैं।
अब हमें ना सेव ऑल जरूर कर लेना है, इससे अभी पूरे चीज़ सेव हो जाएंगे, नहीं तो आपको दिक्कत हो जाएगी। उसके बाद एक बार मैं दिखा देता हूँ कि दिखता कैसे है, कैसे देखो जैसे यहाँ पर एम्प्टी इनर कॉलम दिख रहा है, तो अगर आप सेव करोगे तो मे बी ये नहीं दिखेगा, तो एक ऐसे दिखता है। तो मैंने यहाँ पर वेबसाइट को रिफ्रेश किया तो देखो बिल्कुल फ्रेश दिख रहा है, किसी भी तरीके का यहाँ पर हेडर एड्स वगैरह कुछ नहीं दिख रहा है। ऊपर भी हमने जो भी डिलीटेड किया था सब डिलीट हो चुका है। अब हमें ना सबसे पहले देखो ये डेट एंड टाइम है, ये तो सही है। अगर इसमें इंडिया का डालना चाहते हो तो ये भी डाल सकते हो, हालांकि ये इंटरनेशनल वेबसाइट है तो आप अपने अनुसार इसको सेलेक्ट कर सकते हो। अब हमें ना सोशल मीडिया का पेज लगाना है, तो रोक सेक्शन पर क्लिक करनी है और सोशल मीडिया का पेज यहाँ से आपको एडिट कर सकते हो। सिंपल सा है, यहाँ पर अगर यूट्यूब का है तो यूट्यूब का लिंक लगा सकते हो, फेसबुक वगैरह कुछ भी लिंक है तो वो आप यहाँ लगा सकते हो। तो चलो मैं दिखा देता हूँ कि कैसे लगाना है। सबसे पहले यहाँ पर ले जाना है माउस को और एक बार क्लिक करना है। क्लिक करोगे ना ऑटोमेटिक यहाँ पर खुल जाएगा। अब हमें ना फेसबुक को ढूंढना है कि फेसबुक लगाना है, तो नीचे आना है और ये रहा देखो फेसबुक का लिंक है, यहाँ पर लगा देना। उसी तरीके से Instagram का है तो देखो नीचे देखोगे तो Instagram का हैच लिखा हुआ है, यहाँ पर अपनी पेज का लिंक लगा देना। इस तरीके से YouTube Channel का लिंक लगा देना, जो भी है वहाँ पर लगा सकते हो। अगर डिलीट करना है तो डायरेक्ट इसको डिलीट कर सकते हो, डिसेबल करना है तो डिसेबल कर सकते हो। तो इस तरीके से लगा सकते हो, आपको बहुत ईजी है इसमें लगाना। लगा कर जरूर यहाँ से आपको सेव ऑल जरूर कर देना, इससे पूरी चीज़ें सेव हो जाएगी। तो अब हमारा ऊपर का काम कंप्लीट हो चुका है, यहाँ तक हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। अब हम नीचे में जो नेविगेशन मेनू है इसको हम लगाएंगे। तो इसमें ना हमें नेविगेशन मेनू बनाना पड़ेगा। तो सबसे पहले इसको हम क्लोज करेंगे और नेविगेशन मेनू कैसे बनाते हैं मैं आपको बताता हूँ। बहुत छोटी सी चीज़ें हैं। अपीयरेंस सेक्शन में जाना है और मेनू सेक्शन पर क्लिक करनी है। उसके बाद हमें ना यहाँ पर आपको सर्च करना है प्राइमरी मेनू। यहाँ देखो बाय डिफॉल्ट पहले से थीम का मेनू आ जाएगा, तो मैं टॉप मेनू कर देता हूँ। उसके बाद मैं सेलेक्ट कर देता हूँ। तो टॉप मेनू पहले से बना हुआ है, लेकिन इसमें सिर्फ यहाँ पर बाय नाउ का सेक्शन है, तो इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। तो नीचे आना है और इसको रिमूव कर देना है। अब मैं चाहता हूँ कि टॉप मेनू के अंदर में ना जितने भी मैंने मेनू बनाया था वो सब रहे, कैटेगरी रहे, तो मैं इसको यहाँ पर कर देता हूँ। जैसे यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं, इलेक्शन हो गया, उसके बाद हमने डाला था यहाँ पर लाइफ स्टाइल डाला था, तो जो भी यहाँ पर ऐड करना चाहते हो, हेल्थ हो गया, ये भी मैं डाला था। उसके बाद यहाँ पर मैंने डाला था जैसे टेक्नोलॉजी हो गया, ये भी डाल सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पर लाइफ स्टाइल हो गया, यहाँ लेटेस्ट पोस्ट हो गया, लेटेस्ट न्यूज़ हो गया, ये भी हम लगा सकते हैं। तो जो जो पोस्ट यहाँ लगाना चाहते हो उसको यहाँ पर करना है और नीचे आकर ऐड टू मेनू कर देना है, डेट शीट, तो ऑटोमेटिक मेनू के अंदर में आ जाएगा। उसके बाद ना मैं बार को भी इसी में डाल देता हूँ, ठीक है। अब हमें ना एक होम का भी क्रिएट कर ही लेता हूँ। तो होम का ना ऑटोमेटिक होम पेज आ जाएगा, पेज के सेक्शन पर जाना है और ये रहा होम का पेज, तो ऐड टू मेनू कर देना, डेट शीट। अब इसको ना जरूर यहाँ पर हेडर का जो मेनू है इसको चेक करना है और सेव मेनू सेक्शन पर क्लिक करनी है। तो हमारा मेनू सेव हो चुका है। वापस से आपको आना है पेजेस सेक्शन पर और ऑल पेजेस सेक्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से हम एडिट करेंगे। अब हमें प्राइमरी मेनू जो सेट किया था इस पर क्लिक करनी है। इस पर जैसे क्लिक करोगे ना ये वाला पूरा बॉक्स खुल जाएगा। इसमें ना सबसे ऊपर देखो सेलेक्ट मेनू है, इस पर क्लिक करना है और हमने टॉप मेनू को सेलेक्टेड किया था तो इस पर क्लिक करना है। ऑटोमेटिक ना सभी चीज़ चेंज हो चुका है, ये देखो ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। अब इसको हम सेव ऑल चेंजेस पर क्लिक करते हैं तो सेव हो जाएगा। उसके बाद हम देखते हैं कि किस तरीके से दिख रहा है। एक बार मैं पेज को रिलोड करता हूँ।
और यहाँ पर इलेक्शन आ गया, हेल्थ आ गया, लेटेस्ट न्यूज़ आ गया, लाइफ स्टाइल आ गया, वॉर आ गया, जो भी हमने ऐड किया था सभी चीज़ आ गई है। तो इस तरीके से आपको इसमें ऐड करनी है। अब मैं चाहता हूँ ना कि इसके अंदर में जो भी पोस्ट दिख रहा है ना, हमारा पोस्ट नहीं दिख रहा है, इसके अंदर में ना लेटेस्ट पोस्ट दिखे या फिर कोई भी कैटेगरी का पोस्ट दिखे, या फिर अगर आप चाहते हो ना कि इसका जैसे यहाँ पर देखोगे तो दो छोटा छोटा अलग है, यहाँ पर एक बड़ा है, यहाँ पर एक बड़ा सा सेक्शन है। अगर इसको चेंज करना चाहते हो ग्रिड को ना तो चेंज कर सकते हो। जैसे अगर हम ग्रिड टेन करेंगे, अभी हम फाइव में है, तो इसका ना बिल्कुल लुक चेंज हो जाएगा, इस तरीके का बन जाएगा। तो ये भी चाहते हो तो ये भी कर सकते हो, अगर अदरवाइज अगर आपको वही रखना है, ग्रिड फाइव रखना है तो ये भी कर सकते हो। और ग्रिड अगर बहुत सारी ग्रिड मिल जाती है, इस पर क्लिक करो, ग्रिड एट रखना है तो ये भी रख सकते हो। इसके अंदर में ना अलग से सेक्शन हो जाएंगे, इस तरीके से हो जाएगा। तो मैं चाहता हूँ ना कि ग्रिड टेन रखूँ या फिर ग्रिड जो भी आपको अच्छा लगे वो रख सकते हो, कोई इशू नहीं है। तो ग्रिड टेन के अंदर में ना मैं चाहता हूँ कि इसके अंदर में पोस्ट वही दिखे जो हमने कैटेगरी बना रखा है। तो फिल्टर सेक्शन पर क्लिक करनी है, उसके बाद ना कैटेगरी फिल्टर का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करनी है। अब आपको ना जैसे आपने जो जो कैटेगरी बना रखा था ऑटोमेटिक दिख जाएगा। जैसे हमने बनाया था लेटेस्ट न्यूज़ का, हेल्थ का, तो इस तरीके से दिख जाएगा। तो मैं दिखता हूँ कि यार जो जो लेटेस्ट न्यूज़ है ना वो दिखना चाहिए, एक कॉलम के अंदर में दिखना चाहिए, तो ऑटोमेटिक यहाँ पर आना शुरू हो जाएगा। लेकिन ना लेटेस्ट न्यूज़ में हमने चार ही आर्टिकल दिखा था, तो ये चार ही आर्टिकल दिख रहा है। अब इसके अंदर में अगर आप चाहते हो कि और भी कोई जैसे जो लोएस्ट रिव्यू हो या फिर जो भी पॉपुलर हो वो भी दिखना चाहते हो या रैंडम दिखना चाहते हो तो वो भी इसके अंदर में कर सकते हो। लेकिन ग्रिड टेन के अंदर में ना हमें छः पोस्ट एक ही कैटेगरी के अंदर में होना चाहिए, तो मेरे पास तो छः नहीं है, तो मैं ग्रिड फाइव ही कर देता हूँ, तो रैंडम दिखेगा और ऑटोमेटिक पूरे कैटेगरी में भर गया है। अब हमें क्या करना है, इसको करना है सबसे पहले सेव ऑल कर देना, तो पूरे चेंजेस सेव हो जाएंगे। ये नहीं करोगे तो सबसे ज़्यादा इशू आएगी। तो हमारा सेव हो चुका है। अब हम नीचे आते हैं, यहाँ तक हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। अब ये वाला सेक्शन कैसे करना है मैं बताता हूँ। सबसे पहले इस पर क्लिक करनी है और इसको ना जैसे सेलेक्ट करोगे ना तो इस तरीके से आपको दिख जाएगा। इसके अंदर में जनरल सेटिंग पर जाना है और यहाँ पर जो भी चीज़ें चेंज करना चाहते हो, जैसे डोंट मिस है तो यहाँ से चेंज करोगे तो ये भी हो जाएगा। अब इसका ना मैं कैटेगरी को चेंज करता हूँ, तो फिल्टर सेक्शन पर जाता हूँ और यहाँ से मैं कर देता हूँ हेल्थ कैटेगरी, या फिर कोई भी कैटेगरी कर सकते हो जो भी आपको अच्छा लगे। मैं हेल्थ कर देता हूँ। हालांकि हेल्थ के अंदर में उतना पोस्ट है नहीं, जैसे यहाँ पर एक ही पोस्ट है तो एक ही दिख रहा है, तो मैं हेल्थ नहीं करता हूँ। फिर यहाँ पर मैं कर देता हूँ ओल्डेस्ट पोस्ट या फिर random post. All right guys, तो हमने कर दिया लाइफ स्टाइल वाला। इसके अंदर में ना हमने चार पांच पोस्ट डाल रखा था तो सभी दिख जाएंगे। इस तरीके से आपको काम करता है। अब हमें ना सोशल मीडिया यहाँ पर लगाना है तो इस पर क्लिक करनी है। उसके बाद ना फेसबुक आईडी यहाँ लगा सकते हो, उसके बाद यहाँ पर यूट्यूब का, उसके बाद यहाँ पर आपको ट्विटर का मिल जाएगा, तो ये सब लगा सकते हो। बहुत ईजी है, ये सब लगाना आपके ऊपर में है। अब हमें ना ये जो एडवर्टाइजमेंट सेक्शन है इसको मैं रिमूव कर देता हूँ, यहाँ पर कुछ नहीं चाहिए, इसको डिलीट कर दिया। अब हमें ना यहाँ पर आएगा मेक इट मॉडर्न, इस पर क्लिक करनी है। अब इसके अंदर में भी कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हो, लेकिन इसको ऐसे ही रहने देते हैं क्योंकि इसमें अभी हमें कैटेगरी उतना पोस्ट है नहीं, एक कैटेगरी के अंदर में दो ही तीन पोस्ट है, तो थोड़ा सा दिक्कत लगेगी देखने में। इस तरीके से ना लाइफ स्टाइल को भी चेंज कर सकते हो, मैंने अभी आपको दिखाया लेटेस्ट पोस्ट को चेंज कर सकते हो। इसके अंदर में ना हम इस पर क्लिक करना है और फिल्टर सेक्शन पर जाना है और लेटेस्ट जो पोस्ट है वो आपको सेलेक्ट कर देना है, तो आपको इस तरीके से हो जाएगा। जितने पोस्ट आप डालोगे ना उतने तरीके से आप चेंजेज कर सकते हो इसके अंदर में। अब हमें लेटेस्ट पोस्ट भी दिख जाएंगे, लेकिन लेटेस्ट पोस्ट में ना दो ही पोस्ट है तो दिखने में अच्छा नहीं लग रहा है, तो इसको हम वापस से ऑल कैटेगरीज कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारा चेंजेज हो चुका है। अब आपके सामने है जो भी चीज़ चेंज करना चाहते हो वो चेंज कर सकते हो। ये यहाँ पर साइड का सेक्शन है, एडवर्टाइजिंग का सेक्शन है, ये एलिमेंट को डिलीट कर देते हैं क्योंकि इसकी अभी ज़रूरत नहीं है, तो सिंपल डिलीट हो जाएगा। देन हमें नीचे आते हैं, ये भी सेक्शन कोई ज़रूरत नहीं है तो इसको भी हम मैं डिलीट कर देता हूँ। डेट सीट ये भी डिलीट हो जाएगा, एम्प्टी हो जाएगा। उसके बाद ना यहाँ पर भी एक आर्किटेक्चर का सेक्शन है, इसकी भी हमें अगर ज़रूरत है तो रख सकते हैं, नहीं ज़रूरत है इसको डिलीट कर सकते हैं। और अगर आप चाहोगे कि इसके अंदर मैं कुछ और चीज़ें ऐड करूँ तो ये भी कर सकते हो। इस पर क्लिक करना है, ऐड का सेक्शन पर क्लिक करना है, रो सेक्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर रो कर सकते हो। जैसे अगर चाहते हो कि लोगो लगाऊँ, उसके बाद ऑथर का पेज लगाऊँ, सर्च आइकन लगाऊँ, कुछ भी चाहते हो तो यहाँ पर लगा सकते हो, लेकिन हम ब्लैंक ही रहने देते हैं। उसके बाद ना यहाँ पर नीचे आ जाते हैं और ये वाला सेक्शन को भी रिमूव कर देता हूँ, इसकी भी ज़रूरत नहीं है तो ये हटा देता हूँ। उसके बाद हम नीचे आ जाते हैं फुटर सेक्शन में। फुटर सेक्शन में भी एक एक चीज़ को चेंज कर सकते हो। तो सबसे पहला हम चेंजेज करेंगे ना, ये रिसेंट कमेंट है, इसको रिमूव कर देता हूँ। रिसेंट कमेंट या फिर अभी तो रहने दो, रिमूव ही कर देता हूँ, इसकी ज़रूरत ही नहीं है। डेट शीट। अब यहाँ पर ना थोड़ा सा ब्लैंक जहाँ लगेगा वहाँ पर आप अपने अनुसार टेक्स्ट एलिमेंट जो भी चीज़ें ऐड करना चाहते हो कर सकते हो। अब इसको ना मैं सेव ऑल पहले कर देता हूँ ताकि सभी चीज़ें सेव हो सके। तो अब मैं दिखाता हूँ कि साइट दिख कैसे रही है। तो सबसे पहले ना मैंने इकोग्निटो मोड में इसको ओपन किया और इसको एक बार पेज को रिफ्रेश किया तो इस तरीके से साइट दिख रहा है। जो भी हमने चेंजेज करने के लिए कोशिश किया सभी चीज़ चेंज हो चुकी है। एक एक एलिमेंट को हम चेंज कर सकते हैं। अब हम फुटर सेक्शन में आते हैं, फुटर सेक्शन को कैसे चेंज कर सकते हैं। ये वाला पोस्ट सेक्शन है, ये भी मैंने बता दिया कैसे चेंज करना है। ये सब चीज़ों को आप आसानी से चेंज कर सकते हो, एक एक चीज़ को डिलीट कर सकते हो। नया ऐड करना है तो नया ऐड भी कर सकते हो। चलो अब हम लोग ये देख लेते हैं कि किस तरीके से फुटर को डिज़ाइन करते हैं। तो सबसे पहले ना एडिटर पिक है, इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ से ना हम जो भी कैटेगरी को सेलेक्ट करेंगे ना वो कैटेगरी यहाँ पर आ जाएगा। जैसे मैं चाहता हूँ हेल्थ कैटेगरी को, क्योंकि ना मैंने ज़्यादा कैटेगरी बना ही नहीं रखा था, तो जैसे मैं हेल्थ को चाहता हूँ तो सिर्फ हेल्थ का पोस्ट आएगा। अगर हम चाहते हैं कि लाइफ स्टाइल का है, जैसे लाइफ स्टाइल में हमारा ज़्यादा पोस्ट है तो लाइफ स्टाइल पर मैं क्लिक करूँगा तो चार पोस्ट है तो तीन यहाँ पर आएगा। इस तरीके से आपको कर लेना है। पॉपुलर पोस्ट में ना सिंपल क्लिक करना है और इसमें ना कोई भी post, random post, latest post, जो भी आपका पोस्ट है ना वो आ जाएगा। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ और इसमें लेटेस्ट पोस्ट को सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पर लेटेस्ट पोस्ट आ चुका है। देन हमें पॉपुलर कैटेगरी है ना वो दिख जाएंगे। तो इसको चेंज करना चाहते हो तो जो भी मैंने कैटेगरी आपको बनवाया था ना वो कैटेगरी को ऐड कर सकते हो, पॉपुलर पोस्ट को जगह के अलग कर सकते हो। तो जैसे मैंने बनवाया था आपको दूसरा पोस्ट तो दूसरी कर सकते हो, ऐड इसमें हो जाए। जो भी आपने कैटेगरी पहले से सब बन रखा है ना बाय डिफॉल्ट डेमो पोस्ट में आ रखा है, सभी को डिलीट करोगे ना तो जो जो नया ऐड करोगे ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा, तो इसको टेंशन नहीं लेना है। अब हमें ना अबाउटस के जगह पर सबसे पहले लोगो लगाना है, तो इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे क्लिक करोगे तो नीचे आना है और नीचे देखोगे ना तो आपको इमेज का ऑप्शन मिल जाएगा। सबसे पहले रिमूव करते हैं इस दोनों इमेज को, फिर हम यहाँ से सेलेक्ट करते हैं। तो मीडिया में हमारे पास ऑलरेडी है तो इसको हम सेलेक्ट करेंगे और ये रहा हमारा इमेज आ जाएगा। अब हमें दोबारा इमेज को सेलेक्ट करना है रेटिना के लिए, तो हमारा दोनों इमेज आ जाएगा, ठीक है। अब इमेज का ना आउटो साइज हो चुका है तो हम कर देते हैं 150, ठीक है, क्योंकि 150 में थोड़ा सा ही आ, मतलब अच्छा हो जाएगा। ये देखो इस तरीके से। और अगर आपको थोड़ा सा और कम करना है तो इसको हम 100 कर देते हैं, क्योंकि ये ना नीचे फुटर का इमेज है तो बहुत छोटा रहेगा तभी अच्छा लगेगा, और इमेज ना इसी टाइप से डिज़ाइन करोगे तभी अच्छा लगेगा। ये तो नॉर्मल मैंने इमेज आपको दिखाने के लिए किया है। अब अबाउटस है, इस पर क्लिक करना है, अबाउटस का टेक्स्ट चेंज करना, डिस्क्रिप्शन चेंज करना बहुत ईजी है। सबसे पहले हम अबाउटस जनरेट करवा लेते हैं। तो मैंने चैट जीपीटी में जाकर कमांड लिया कि यार थ्री लाइन का एक अबाउटस जनरेट करो माई वेबसाइट के लिए, वेबसाइट का लिंक दिया तो ये हमें जनरेट करके दे दिया। ग्लोबल अपडेट न्यूज़ के बारे में है, तो इस तरीके से जनरेट करवा लेना है। अब हमें फिर से यहाँ पर आएंगे और डिस्क्रिप्शन को हम चेंज करेंगे। तो अबाउटस हमारा रेडी हो चुका है। अबाउट को हटा देता हूँ, तो डेट सीट। तो इस तरीके से अबाउटस भी जनरेट करवा लेना है और इसको छोटा कर सकते हैं, इसको बड़ा भी कर सकते हैं। तो जैसे मैं ये वाला मैं चीज़ों को हटा देता हूँ, इस सेंटेंस को, डेट सीट हो गया, बिल्कुल सही दिख रहा है। अब हमें ना फॉलोअर्स का ऑप्शन है, इसके अंदर में हमें लिंक लगाना है। जैसे अगर मेरे पास ना जो भी लिंक लगाना है वो लगा सकते हो, जैसे blogger का लिंक है, फेसबुक का है। अगर डिलीट करना है तो सिंपल इस पर क्लिक करना है और इसको हम डिलीट कर सकते हैं। जैसे blogger को डिलीट करना है तो डिलीट हो जाएगा, येस कर देना है, ये पूरा डिलीट ही हो जाएगा। फॉलोअर्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है और फॉलोअर्स का हमें नया एलिमेंट ऐड करना है। चाहता हूँ ना कि यहाँ पर शेयर आइकन दिखे, जो भी सोशल मीडिया का पेज है वो दिखे, क्योंकि ना हमारा सोशल मीडिया का आइकन ऊपर में भी है, यहाँ पर भी है, तो हम इसमें चाहते हैं कि शेयर आइकन दिखे। तो सिंपल इस पर क्लिक करना है, ऐड पर क्लिक करना है और यहाँ टाइप करना है सोशल, ठीक है। सोशल टाइप करोगे ना तो सोशल शेयर मिल जाएगा। इसको ड्रैग करना है और ध्यान से यहाँ पर जाकर, ध्यान से यहाँ से नीचे जाकर इसको पेस्ट करना है। डेट सीट पेस्ट करोगे ना, जैसे यहाँ पर दिख जाएंगे। अब इसको ना सबसे पहले यहाँ पर सेव ऑल कर देना, तो पूरे जो भी चीज़ें आपने चेंज किया होगा सभी चीज़ सेव हो जाएगा इस तरीके से। अब इसको एक बार आपको रिफ्रेश जरूर कर लेना है और रिफ्रेश करके मैं नीचे आऊँगा ना तो यहाँ पर देखो सोशल मीडिया का आइकन दिख रहा है, लेकिन ये शेयर दिख रहा है। तो यहाँ पर ना हम क्या करते हैं कि इसको शेयर कर देते हैं नाम को, तो फॉलो ऐसा इस पर क्लिक करना है। तो मैंने टेक्स्ट लिखा ना शेयर ऑन सोशल मीडिया। अब उसके बाद हम इसको सेव कर देते हैं, कुछ भी यहाँ पर लिख सकते हो। डेट शीट सेव हो चुका है। नीचे ना कॉन्टेक्टर्स का ईमेल दिख रहा है, इसको हम चेंज करना है, इस पर क्लिक करनी है और इसके अंदर में जैसे मैं डाल देता हूँ, चेंजेस कर लिया लेकिन अभी अपडेट नहीं हुआ, थोड़ा सा टाइम लगेगा, सही हो जाएगा। उसके बाद ना हम नीचे आते हैं और यहाँ से देखो मैंने बताया था ना प्रीमियम थीम के अंदर में आप फुटर को चेंज कर सकते हो, अपने अकॉर्डिंग फुटर डाल सकते हो। तो हम ना फुटर भी यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग लगा सकते हैं। तो फुटर हम लगा सकते हैं, तो फुटर में हम कुछ भी लिख सकते हैं। सबसे पहले मैं इसको डिलीट करता हूँ और फुटर में मैं ये लिखता हूँ। सबसे पहले मैं इसको हटा देता हूँ और यहाँ मैं फुटर लिख देता हूँ। यहाँ देखो मैंने फुटर में लिखा ना एट द रेट दो हज़ार चौबीस world news nation all right reserved, इस तरीके से मैंने लिख दिया। तो ये भी आप लिख सकते हो, या फिर मैं 2025 ही कर देता हूँ क्योंकि अब 2025 आने वाला है।
तो मैं पच्चीस कर देता हूँ डेट शीट, ठीक है। अब इसको हम सेव ऑल कर देंगे तो, तो सेव हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखोगे तो जितने भी इंपॉर्टेंट पेजेस हैं ना, जैसे डिस्क्लेमर, ये सब पेजेस दिख जाएगा। इसके अंदर में ना टॉप मेनू डाल सकते हो, कोई भी आप मेनू है डाल सकते हो। इसमें सिंपल है, कुछ करना नहीं है, सिर्फ आपको पेज बनाना है। जैसे मैंने टॉप मेनू बनाना सीखा है उस तरीके से फुटर मेनू बनाना है और यहाँ से फुटर मेनू को सेलेक्ट कर देना है, डेट शीट हो जाएगा और इसमें कोई चेंजेज करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। उसके बाद ना इसमें कोई भी चीज़ें नहीं है, लेकिन अभी देख रहे होंगे तो यहाँ पर गैप दिख रहा होगा, फिर यहाँ पर देख रहे होंगे तो गैप दिख रहा होगा। तो इसके अंदर में भी ना हम कुछ चाहे तो ऐड कर सकते हैं। तो चलो वो भी हम ऐड करके आपको बताते हैं। तो कोई भी एलिमेंट को यहाँ पर ऐड करने के लिए ना सिंपल इस पर क्लिक करनी है और इस पर क्लिक करोगे ना इसके ऊपर वाले, तो इसके ऊपर वाला सिलेक्टेड हो जाएगा। इस पर क्लिक करना है प्लस आइकन पर और यहाँ पर मैं डालता हूँ एक पोस्ट, कुछ भी डाल सकते हो। तो मैं सोच रहा हूँ पोस्ट का लिस्ट डालूँ, तो इसको ड्रैग करना है और ध्यान से जब भी यहाँ पर ना इस तरीके का एक कॉलम टाइप का बन जाएगा तभी आपको पेस्ट करना है। ये देखो हल्का सा ना आपको एक कॉलम टाइप का बन गया है, यहीं से आपको छोड़ना है, ठीक है। उसके बाद ही यहाँ पर आ जाएगा। जितने भी पोस्ट है ना, पोस्ट का टाइटल दिख जाएगा, डेट दिख जाएगा। अगर आपको डेट नहीं दिखाना तो इस पर क्लिक करना है और इसको यहाँ से आपको डेट को हटा देना है। ये देखो यहाँ पर डेट का सेक्शन है, इसको रिमूव कर देना है तो डेट भी आपको रिमूव हो जाएगा। तो लेकिन ना मैं चाहता हूँ कि डेट दिखे, इसके अंदर में ना कोई भी कीबोर्ड को टाइप करके सर्च कर सकता है, डायरेक्ट वो रीड कर सकता है। अब यहाँ पर हमारा पोस्ट यहाँ से कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर भी मैं चाहता हूँ कि कुछ चीज़ों को ऐड करूँ, तो यहाँ पर भी वही करना है, सिंपल इस पर क्लिक करना है और यहाँ से अगर कोई भी जैसे लोगो लगाना चाहती हो, उसके बाद चाहते हो तो ऑथर का पेज वगैरह भी लगा सकते हो। जैसे मैं चाहता हूँ कि ऑथर का पेज लगाऊँ तो वो भी हमारे पास ऑप्शन है। ये देखो ऑथर का बॉक्स दिख जाएगा, तो इसको ड्रैग करूँगा और सिंपल सा है, यहाँ पर हम पेस्ट करेंगे डायरेक्ट तो ऑटोमेटिक ऑथर का पेज आ जाएगा। ये देखो हमारा ऑथर का पेज आ चुका है। इंडिया का यहाँ पर मैंने तिरंगा लगा रखा है तो इसीलिए इस तरीके से दिख रहा है। इसमें और भी चीज़ें चाहते हो कॉन्टैक्ट वगैरह फॉर्म तो वो भी ऐड कर सकते हो। अब हम इसको सेव ऑल कर देंगे तो पूरी तरीके से सेव हो जाएगा। उसके बाद हम देखते हैं कि किस तरीके से ये जो ऊपर का ट्रिकर सेक्शन है ना, इसको कैसे एडिट करते हैं। तो सबसे पहले इस पर क्लिक करना है। उसके बाद ना इसमें क्या चाहते हो, मैनुअली पोस्ट चाहते हो, ऑटो चाहते हो, तो ऑटो में कुछ भी आएगा, ट्रेंडिंग में भी कुछ भी आएगा। उसके बाद ना अगर इसमें चाहते हो कि कोई रिव्यू वगैरह हो या फिर आप हेडिंग सेक्शन को चेंज करना चाहते हो तो कर सकते हो। इसमें कोई बड़ी चीज़ नहीं है। फिल्टर सेक्शन पर क्लिक करना है, कोई भी कैटेगरी को सिलेक्ट कर देना है। जैसे मैं चाहता हूँ कि हेल्थ वाला कैटेगरी सिर्फ आए, तो ये देखो सिर्फ हेल्थ वाला आएगा। उसके बाद हम इसको सेव ऑल कर देंगे, उसके बाद ये सेव हो जाएगा। अगर आप चाहोगे कि यार सिर्फ लेटेस्ट पोस्ट आए तो लेटेस्ट को यहाँ पर सेलेक्ट कर दो। मैंने आपको लेटेस्ट क्रिएट कराया था, ये रहा लेटेस्ट न्यूज़। उसके बाद यहाँ जितने भी लेटेस्ट न्यूज़ आएगा ना ट्रिकर में आएगा। अब ये ऑटोमेटिक सेव हो जाएगा तो आना शुरू हो जाएगा। हम इस तरीके से करना है। अब एक बार मैं पेज को रिलोड कर देता हूँ, सभी चीज़ें चेंजेस सेव हो जाएगी और ऑटोमेटिक आपको दिख जाएंगे। तो ये बहुत ही बेसिक चीज़ें हैं, लेकिन इसको ध्यान से नहीं करोगे ना तो बाकी थीम की तरह नहीं है कि हो जाएगा। इसमें आपको करना ही पड़ेगा, अच्छे तरीके से एक एक एलिमेंट को सही करना पड़ेगा तभी हो पाएगा। जैसे इसको डिलीट करना चाहते हो, मैंने अभी आपको बताया था कि इसको डायरेक्ट डिलीट कर सकते हो सिलेक्ट करके।
तो ये सब चीज़ें ना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको करना होगा। अभी ना ये दिख रहा होगा यार इतना ज़्यादा स्पेस है, लेकिन एक्चुअली में इतना स्पेस नहीं है। मैंने इनकॉग्निटो मोड में ओपन किया तो ये देखो कितना छोटा सा स्पेस है। वो ना नीचे में हम लोग एडमिनिस्ट्रेटर में लॉगिन रहते हैं, तो इसीलिए ये वाला जो ऊपर में स्ट्रिप दिखेगा ना, इसीलिए इसका साइज थोड़ा सा बड़ा दिखता है। बाकी इसमें अच्छे लोगो लगाओगे तो और भी अच्छा दिखना शुरू हो जाएगा। तो कुछ भी चीज़ों को ऐड करोगे ना और भी यहाँ पर हो सकता है। ये भी मैं अगर आप सोशल मीडिया आइकन चाहते हो तो और भी सोशल मीडिया आइकन लगा सकते हो। अपने अनुसार इसमें कोई भी एलिमेंट को ऐड कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, मॉडिफाई कर सकते हो। तो अब हमारा वेबसाइट रेडी हो चुका है। इस तरीके से सभी पोस्ट वगैरह दिखना शुरू हो जाएंगे। जो भी पोस्ट करोगे लेटेस्ट पोस्ट में आना शुरू हो जाएगा। उसके साथ में फुटर क्रेडिट इस तरीके से भी चेंज हो चुका है और फुटर सेक्शन भी हमने चेंज कर दिया है। तो ऑलमोस्ट हमने हर चीज़ चेंज कर लिया है, लेकिन अभी भी देखोगे ना तो हमारा S S L certificate activate नहीं है। तो चलो इसको देख लेते हैं। लास्ट स्टेप है कि कैसे इसको एक्टिवेट करते हैं, क्योंकि हम लास्ट ही पार्ट में इसको बताते हैं ना। डैशबोर्ड में फ्री आपको यहाँ पर फ्री एस एस एल सर्टिफिकेट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है। हमने दो ऑलरेडी इशू कर रखा है, तीसरा हम इशू करेंगे। तो सबसे पहला जो काम करना है वो अपनी वेबसाइट का लिंक को कॉपी करना है। उसके बाद न्यू एस एस एल सर्टिफिकेट के ऑप्शन पर क्लिक करनी है। उसके बाद हम इसको पेस्ट करेंगे डेट शीट। उसके बाद ना सबसे पहले A H T P P S वगैरह को रिमूव कर देना है, क्योंकि इसकी हमें ज़रूरत नहीं होती है। तो ये सब चीज़ों को मैं रिमूव कर देता हूँ। उसके बाद हमें ना क्रिएट ऑर्डर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उससे पहले ना हमें एडवांस ऑप्शन पर जाना है और यहाँ पर ना चाहो तो गूगल ट्रस्ट या फिर कोई भी अगर रिकमेंडेड हो वो कर सकते हो। क्रिएट ऑर्डर पर क्लिक करनी है। अब ये ऑर्डर को क्रिएट होने में ना कई बार दो से तीन घंटे लगते हैं, कई बार थोड़ा जल्दी हो जाती है। तो जैसे जल्दी होगा ऑटोमेटिक आपकी वेबसाइट पर एस एस एल सर्टिफिकेट एक्टिवेट कर दिया जाएगा। फिर भी अगर नहीं होगा तो रिक्वेस्ट एस एस एल सर्टिफिकेट के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपको एस एस एल सर्टिफिकेट के लिए दो एक कोड दिया जाएगा। उसको कहाँ डालना है मैं बता देता हूँ। डैशबोर्ड में आना है, एस एस एल सर्टिफिकेट इस पर क्लिक करनी है और यहाँ पर ना सबसे पहले आपको कॉन्फ़िगर नाउ ऑप्शन पर क्लिक करनी है और यहाँ पर आपको प्राइवेट की दिया जाएगा, वो आपको डालना है। सी एस आर की दिया जाएगा, वो डालना है। सर्टिफिकेट की दिया जाएगा, तीनों डालना है। उसके बाद लास्ट में अपलोड कर देना है, ऑटोमेटिक ही वेरीफाइड हो जाएगा और अपलोड हो जाएगा आपकी वेबसाइट के ऊपर में एस एस सर्टिफिकेट भी एक्टिवेटेड हो जाएगा। तो काफ़ी सिंपल प्रोसेस है। फ्री ऑफ कॉस्ट आपको एस एस एल सर्टिफिकेट भी मिल जा रहा है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको डोमेन भी मिला और फ्री ऑफ कॉस्ट आपको होस्टिंग भी मिला। इस तरीके से वेबसाइट आपको डिज़ाइन भी बनकर रेडी हो चुका है। तो इस प्रोसेस को कंप्लीट होने में ना बिल्कुल ट्वेंटी फोर आवर्स तक लग सकते हैं, कई बार दो से चार घंटे लगते हैं। तो आपको टाइम देना है और जैसे कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद ऑटोमेटिक एक्टिवेट हो जाएगा और आप उसको यूज़ कर सकते हो। आई होप गाइस आप लोग को समझ में आ गया होगा किस तरीके से हम इंटरनेशनल न्यूज़ वेबसाइट बना सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट कैसे बना सकते हैं। मैंने पूरा डिटेल आपको समझाया है। एक न्यूज़ वेबसाइट अच्छे तरीके से बनाकर वेबसाइट से अर्निंग कर सकते हो। अगर अर्निंग कैसे करना है, एडसेंस कैसे लेना है, वो सब चीज़ें जानना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। नेक्स्ट वीडियो मैं उसी पर लाने वाला हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।